बिलाई के चावनी थाना अंतरगत बिहारी मुहले में एक 26 साल का युवक सराप की नसे में छट से गिर गया। सीर में गहरी चोट लगने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। देरात वाप पार्टी मना कर अपना मामा के साथ घर लौटा था। और सुबा परिजनों ने घर के बगल में उसकी लास देखी। उन्होंने तुरंट पुलिस को सुचित किया। चावनी पुलिस शाओ का पंचनामा करवाई कर रही है। प्रत्यक्ष दर्स्तियों ने बताया कि 37 चाओधरी बगल में ही अपने दोस्त की अहां छुट्टी पर पार्टी मनाने गया था। उसके साथ उसका मामा भी रहा। वहाँ सभी लोगों ने बैट कर सराब पार्टी की। इस बाद 37 अपने मामाक साथ देर राज 12 बजे घर आ गया। दोनों लोग छट के उपर बने कमरे में सोने चले गए। सुबा 6 बजे घर वालों ने सोर मजया कि वो छट से नीचे गिर गया है और उसकी मौत हो गई है। देखते देखते वहां भीर लग गई। सुचना मिलते ही चाओनी पुलिस मौके पर पहुची। CSP चाओनी प्रभाद कुमार और थाना प्रभारी मोनिका पांडे भी मामले की जाच करने मौके पर पहुचे। 37 तीन भाईयों में मजला था वा विलाई के किसी फैब्रिकेशन प्लांड में काम करता था। उसके पिता जवाहर चोधरी मकान बनाने का ठेका लेता है। पिता ने बताया कि उन्हें घटना के बारे में कुछ जानकार ही नहीं है। सुबा जब 37 के गिरने की सुचना मिली तो उनके पैरो तली जमीन की सक गई। घर वालों का रोरोकर बुरहाल है। बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रीपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब चबड़ी न्यूज चैनल 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूड़ने का।